आज मैं आपको जिस तरीके से Anda Maggi बनाना बताऊंगी ना, यकीन मानिए फ्रेंड्स ये रेसिपी आपको इतनी पसंद आएगी कि सारे पुराने तरीके भूल जाएंगे और हर बार आप Anda Maggi ऐसे ही बनाएंगे। सिंपल रेसिपी है, बनाना बहुत आसान है और इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग है। चलिए फटाफट से रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे देखिए 2 कच्चे अंडे लिए हैं और 3 मैंने यहाँ पे मैगी के पैकेट लिए हैं। तो मैंने ना आटा नूडल्स इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो इसकी जगह पर मैगी यूज कर सकते हैं, पर हमारे घर ना कोई मैगी खाता नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पे आटा नूडल्स इस्तेमाल किया है। कोई भी ब्रांड का आप ले सकते हैं नूडल्स जो आपको पसंद हो। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अंडों को फोड़ करके एक अलग बर्तन में रख लेंगे। आप चाहें तो अंडों को डायरेक्ट इस्तेमाल कर सकते हैं फोड़ करके उसी बर्तन में जिसमें आप मैगी बनाना चाहते हैं, पर कभी कभी ऐसा होता है ना अंडे ख़राब निकल जाते हैं, तो इस तरीके से अंडों को फोड़ लेने से अंडे दिख जाते हैं अगर ख़राब होंगे तो, और कोई रिस्क भी नहीं होता है। तो रिस्क नहीं लेना। इस तरीके से कभी भी आप अंडा बनाइए ना, इस तरीके से कच्चे अंडे का इस्तेमाल करिए, तो अंडों को किसी बर्तन में फोड़ करके ही यूज करें। अब एक कढ़ाई में 2 चम्मच तेल ले लेंगे और तेल को पहले अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने पर इसमें डाल देंगे 1 चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन, 1 इंच ग्रेट किया हुआ अदरक। तो मैंने अदरक को ना कद्दूकस करके लिया है, लेकिन आप चाहें तो अदरक को बारीक टुकड़ों में कट करके ले सकते हैं जैसे हमने लहसुन को कट किया है, या फिर कूट करके भी ले सकते हैं। फिर इसमें डाल देंगे 3 से 4 बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अब इन सभी को पहले हल्का सा भून लेंगे। तो इन सभी का कलर नहीं चेंज करना है, बस कुछ सेकंड तक भून लेंगे ताकि इन सभी का कच्चा फ्लेवर निकल जाए। फिर इसमें डाल देंगे प्याज। तो मैंने 2 मीडियम साइज़ के प्याज को ऐसे बारीक टुकड़ों में काट कर लिया है, लेकिन आप चाहें तो प्याज को पतले पतले लंबाई में स्लाइस करके भी ले सकते हैं। अच्छे से मिला लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू हाई रखेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर बढ़िया से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। फ्राई करते समय बार बार चलाते रहेंगे ताकि प्याज चारों तरफ अच्छे से फ्राई हो। तो लीजिए फ्रेंड्स, प्याज हमारा बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो गया है, देखिए। तो बस इसे एक बार और अच्छे से ऐसे चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे हरा मटर। तो मैंने यहाँ पे 150 ग्राम फ्रेश ताज़ा मीठा वाला हरा मटर लिया है, लेकिन आप चाहें तो इसके जगह पर फ्रोजन हरा मटर भी यूज कर सकते हैं। पर फ्रेश हरा मटर यूज करने से ना इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। मतलब फ्रेश हरा मटर मीठा मीठा होता है ना, तो इससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसलिए कोशिश करें फ्रेश मीठा हरा मटर यूज करने के लिए। अच्छे से मिला लेंगे। इसे ढक कर हम 5 मिनट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे ताकि मटर का कच्चा फ्लेवर निकल जाए और मटर हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। बीच बीच में इसे ढक्कन हटा हटा करके चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे ताकि चारों तरफ बढ़िया से पके और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो 5 मिनट हो गया मुझे मटर को ढक करके पकाते हुए लो फ्लेम पर, और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स मटर हमारे खूब अच्छे से कुक हो गए हैं, देखिए, है ना। तो बस इसे एक बार और अच्छे से ऐसे चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। तो मैंने एक बड़े साइज़ के टमाटर को इस तरीके से छोटे टुकड़ों में काट कर लिया है। साथ ही में डाल देंगे ड्राई मसाले, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। तो नमक यहाँ पे आपको ध्यान से डालना है इन सभी चीज़ों के स्वाद के अनुसार। मतलब जो कढ़ाई में आपको सारी चीज़ें दिख रही हैं ना, प्याज, टमाटर, मटर, इन सभी चीज़ों के स्वाद के अनुसार नमक डालना है। क्योंकि नूडल्स के पैकेट में ये जो टेस्ट मेकर होते हैं ना, जिसको नूडल्स मसाले भी बोलते हैं, इसमें भी नमक ऑलरेडी रहता है। तो नमक यहाँ पे इन सभी चीज़ों के स्वाद के अनुसार ध्यान से डालिएगा। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। अब हम इसे ढककर लो फ्लेम पर 3 से 4 मिनट तक पकाएंगे। तो 3 से 4 मिनट हो गए मुझे इसे लो फ्लेम पर पकाते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें खूब बढ़िया से भुन गए हैं। टमाटर देखिए गलकर एकदम सॉफ्ट हो गए हैं, देखिए, है ना। तो अब हम क्या करेंगे, इन सभी चीज़ों को कढ़ाई में एक साइड कर देंगे ऐसे स्पैचुला के हेल्प से और एक साइड कढ़ाई में जगह बनाएंगे। फिर इसमें ये अंडे डाल देंगे जिसको हमने फोड़ करके रखा था। साथ ही में डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, मतलब अंडों के स्वाद के अनुसार नमक। तो हमें यहाँ पे 1 से 2 पिंच नमक डालना है। अच्छे से मिला लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर अंडों को इस तरीके से बार बार चलाते हुए 30 सेकंड्स तक पका लेंगे। जैसे ही अंडे अच्छे से सेट हो जाएंगे फिर क्या करेंगे, इन सभी चीज़ों के साथ मिक्स कर लेंगे और 2 मिनट तक पका लेंगे ताकि मिर्च मसालों का फ्लेवर अंडों के अंदर भी अच्छे से चला जाए। आप चाहे तो पहले ही अंडे का भुर्जी बना लीजिए और साइड में रख लीजिए। उसके बाद जब मटर और टमाटर अच्छे से पक जाए ना तो इस टाइम डाल करके मिला सकते हैं। पर इस तरीके से ज़्यादा बर्तन भी नहीं यूज होता है, टाइम भी कम लगता है और इसका टेस्ट भी बहुत अमेजिंग आता है। अब हम क्या करेंगे, एक एक कर कर नूडल्स इस तरीके से लेते जाएंगे और तोड़ करके इसमें इस तरीके से ऐड करते जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने तीनों नूडल्स को तोड़ लिया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 2 मिनट इसे भून लेंगे। तो इस तरीके से नूडल्स को भून करके बनाने से ना बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आता है। एक बार इस रेसिपी को ट्राई करना फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपकी फेवरेट हो जाएगी। मतलब हर बार आप मैगी ऐसे ही बनाएंगे। मैगी ही नहीं, नूडल्स मीन्स कुछ भी होता है जो भी आपको पसंद हो, आटा नूडल्स या फिर मैगी या फिर कोई भी ब्रांड का आप नूडल्स ले सकते हैं, पर सेम इसी प्रोसेस से बनाइएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। 2 मिनट भुनने के बाद इसमें डाल देंगे टेस्ट मेकर, मीन्स जो नूडल्स के पैकेट में मसाले होते हैं उसे। तो मैंने तीनों ही पैकेट को इस तरीके से डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर इसे 2 मिनट तक और भून लेंगे। जितने बढ़िया से इनको भून करके बनाएंगे ना फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। एक बार इस तरीके से बनाकर देखिएगा। एक बार बनाने के बाद एक बार ही नहीं, हर बार आप इसी तरीके से नूडल्स या मैगी बनाएंगे। नॉर्मली लोग क्या करते हैं, बिना भुने ही सारे चीज़ें डाल करके पानी डाल करके पका लेते हैं, लेकिन मैं जिस प्रोसेस से बता रही हूँ ना फ्रेंड्स, इस तरीके से बनाकर देखिएगा, ये आपको इतनी पसंद आएगी कि हर बार आप नूडल्स ऐसे ही बनाएंगे। तो यहाँ पे 2 मिनट और मैंने इसे भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे 1.5 कप गर्म पानी। यहाँ पे नॉर्मल या फिर ठंडा पानी का इस्तेमाल ना करें, गर्म पानी ही डालिएगा। गर्म पानी डालने से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आप देख सकते हैं, अगर आपको 1.5 कप का अंदाज़ा ना मिले तो आप देख सकते हैं किस तरीके से मैंने इसमें पानी डाला है। मतलब पानी हमें उतना डालना है कि मैगी पूरी तरह से डूबी हुई नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हम इसे ढक करके पकाएंगे। ढक कर पकाने से पानी कम लगता है, क्योंकि जो इसमें स्टीम बनेगा उसी से मैगी हमारी खूब अच्छे से कुक हो जाती है और खिली खिली बनकर तैयार होती है, चिपचिपी सी नहीं होती है। तो इसे ढक करके हम लो टू मीडियम फ्लेम पर 2 से 3 मिनट तक पकाएंगे।
तो 2 से 3 मिनट हो गए मुझे इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाते हुए। और ये लीजिए फ्रेंड्स, वाह लुक एट this friends, हमारी सुपर से भी ऊपर टेस्ट वाली नूडल्स या मैगी एकदम खिली खिली बनकर तैयार है, एकदम नए तरीके से नए टेस्ट में। चलिए इसके टेस्ट को और थोड़ा सा बढ़ाते हैं, थोड़ा सा और फ्लेवरफुल बनाते हैं। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया और आधा नींबू का रस इसमें इस तरीके से निचोड़ देंगे। नींबू का रस डालने से इसमें बढ़िया सा चटपटा फ्लेवर तो आता ही है, साथ ही में इसका टेस्ट इतना ज़्यादा बढ़ जाता है ना कि मैं आपको क्या बताऊं। एक बार इस तरीके से आप नूडल्स यानी मैगी बनाकर देखना फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपकी फेवरेट हो जाएगी। अच्छे से मिला देंगे इन दोनों को। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर कर इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपने एक बार नूडल्स बना लिया ना, हर बार आप ऐसे ही बनाएंगे और सारे पुराने तरीके भूल जाएंगे। ये खाने में इतना ज़्यादा यमी लगता है ना कि मैं आपको क्या बताऊं। जब आप खुद इस तरीके से अंडा नूडल्स बनाएंगे ना, तब आपको पता चलेगा, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगता है फ्रेंड्स। मेरे कहने पर एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा, ये रेसिपी आपकी फेवरेट हो जाएगी, क्योंकि बनाने का तरीका जितना आसान है ना, खाने में ये उससे ज़्यादा डिलीशियस लगता है। जब मैंने इसे बनाया ना, सब लोग बहुत मज़े से खा रहे थे और सब बोल रहे थे आज खाना मत बनाओ, इसी को एक बार और बना दो। यकीन मानिए फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस ये बनकर तैयार होता है। एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, हर बार आप नूडल्स या मैगी ऐसे ही बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस नए तरीके से नए टेस्ट में अंडा नूडल्स बनाएं, खाएं, एंजॉय करें। और अगर आपको रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई यूनिक और बहुत ही डिलीशियस रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.